हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम है राजकमल, KAMALDNP के इस प्लेटफॉर्म में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो गाइस, हम लोग इस कोर्स में सीखने वाले हैं illustrator, मतलब graphic designing के बारे में, ठीक है। तो यह graphic designing के पहले बारे में बात करूंगा तो पहले कुछ तो हम लोग इंट्रो देखते हैं कि कैसे ये स्टार्ट होता है और क्या होता है graphic designing, और फिर हम लोग illustrator के पार्ट्स पे भी आएंगे, illustrator क्या होता है, कैसे सीखते हैं, सब कुछ। तो सबसे पहले ग्राफिक्स, graphics designing अगर मैंने बोल दिया गाइस तो ये बहुत बड़ा पार्ट हो गया, एक पूरा डिपार्टमेंट ही हो गया जिस पे आप जॉब लगती है, आपकी जॉब होती है, ठीक है। बहुत सारे जॉब graphic designing के ही होते हैं, इसमें लाखों के पैकेज आपको मिलता है graphic designing के ऊपर। अगर आप, मैं बात करूं, अगर आप गूगल पे थंबनेल देख रहे हैं या तो सॉरी यूट्यूब पे आप थंबनेल देख रहे हो या तो यूट्यूब गूगल पे कोई पिक्चर्स देख रहे हो, ठीक है, डिजाइनदार पिक्चर है, या तो कोई किसी कोई कंपनी एडवर्टाइजमेंट कर रही है फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, तो वो सब कुछ डिपेंड होता है आपका graphic designing के थ्रू। तो गाइस, ऐसे में graphic designing में कौन कौन से सॉफ्टवेयर यूज होते हैं? देखो यार, graphic designing के बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे फोटोशॉप, एडोब, एडोब फोटोशॉप है हो गया, ठीक है, एडोब के illustrator हो गए, इसके अलावा कोरल ड्रा भी यूज करते हैं, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर यूज करते हैं फोटोशॉप के लिए, ठीक है, सॉरी graphic designing के लिए, ठीक है। तो गाइस, graphic designing का बेसिकली यूज कहाँ कहाँ होता है, ठीक है, तो तो यहाँ पे आ, क्या क्या चीज़ें होती है मैं आपको बताना चाहूँगा कि यार graphic designing जब आप कर लेते हो ना, सीख लेते हो graphic designing, तो इसमें आपको आ, जितने भी टाइप के आपके इंस्टाग्राम के पेजेस हो गए, पोस्ट हो गए, इसके अलावा न्यूज़पेपर भी डिजाइन करने वाला सारा काम graphic designing के अंतर्गत ही होता है। किसी भी प्रकार की कोई फोटो एडिटिंग करनी हो, कोई एनिमेशन क्रिएट करने से पहले जो कैरेक्टर तैयार किया जाता है, ये सब कुछ डिपेंड होता है graphic designing के ऊपर। ओके, सारे कैरेक्टर्स क्रिएट करना, ये सब कुछ होता है graphic designing से। और illustrator से ही, illustrator की मदद से आप कोई भी कार्टून वगैरह का जो टू डी फ्रेम होता है या तो एक क्रिएट करना, कैरेक्टर क्रिएट करना, ये सब कुछ आप क्रिएट करते हो illustrator से। ओके, आगे अभी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि एडोब फोटोशॉप और illustrator में क्या डिफरेंट होता है, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको थोड़ा सुनाना चाहूँगा कि यार इसमें स्कोप की मैं बात करूँ तो कहीं इसमें स्कोप अभी जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि हाँ सच में इसमें स्कोप बहुत, इसमें लाखों के पैकेज मिलते हैं। अगर आप फ्रीलांसिंग भी काम करते हो तब पर भी हर एक धीरे धीरे करके कम से कम महीने के आप पच्चीस से तीस हज़ार रुपये घर बैठे आराम से कमा सकते हो, ठीक है। इसमें स्कोप बहुत ज़्यादा अच्छा है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि डिजिटल मार्केटिंग हो चाहे एक वेबसाइट डिजाइनर हो, सभी को एक graphics designer की यूज जरूरत पड़ता ही पड़ता है। विदाउट graphic designer कोई भी चीज़ पॉसिबल नहीं है। कोई भी किसी भी कोई भी कंपनी कितनी भी बड़ी हो, उसके पोस्टर, उसके प्रमोशन के लिए आपको graphic designing की आवश्यकता पड़ेगा ही पड़ेगा। तो यार थोड़ा सा हम लोग ये समझते हैं कि ये फोटोशॉप और illustrator में क्या डिफरेंट होता है, ठीक है। अभी जो हम लोग सॉफ्टवेयर सीखने वाले हैं उस जिसका illustrator मैंने आपको नाम बताया, आपने थंबनेल पे भी देखा होगा, ठीक है। इसके अलावा आप ये टाइटल भी आप पढ़ रहे होंगे तो आपको यही मिल रहा होगा कि illustrator की मदद से हम लोग सीख रहे हैं। तो पहले हम लोग समझते हैं कि फोटोशॉप और illustrator में क्या डिफरेंट होता है, क्योंकि इस काम दोनों का लगभग सेम ही होता है, ठीक है। दोनों का सेम काम क्या है, और फोटोशॉप में भी आप फोटो एडिटिंग करते हो, इसमें भी फोटो एडिटिंग करते हो, बट डिफरेंट क्या है दोनों में। देखो, अगर हमें कोई भी, मैं आपको सिंपल वे में सिखाता हूँ, कोई टेक्निकल, बहुत ज़्यादा टेक्निकल वर्ड नहीं बोलूंगा यहाँ पे कि आपको लिखा के मैं दस पॉइंट वहाँ पे लिखाने वाला, ऐसा कुछ नहीं है, सिंपल समझो। एक फोटो है, ओके, सिंपल रियलिस्टिक फोटो है, अगर उसको हमें क्रिएट करना हो, ठीक है, उसमें कुछ एडिटिंग करनी हो, तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं रियलिस्टिक फोटो। जैसे आपने कहीं बाहर आप गए घूमने के लिए और वहाँ पे आपने पिक्चर एक सेल्फी ली और उस सेल्फी को आप एडिट करना चाहते हो, उसमें बहुत सारे फिल्टर यूज करना चाहते हो, तो उसके लिए आप फोटोशॉप यूज करोगे, ओके। बट अगर आप चाहते हो कि आपने, आप यहाँ पे बैठे हो, ठीक है, आप किसी कंपनी के लिए, आपने खुद के लिए एक पोस्ट तैयार करना चाहते हो, उसमें कोई एक कार्टून तैयार करना चाहते हो, तो उसके लिए उस कार्टून को क्रिएट करने के लिए आप क्या यूज करोगे, illustrator का, ठीक है। illustrator की वजह से ये सारा चीज संभव है। अब कहोगे कि फोटोशॉप से क्या संभव नहीं, फोटोशॉप से गाइस संभव है, बिल्कुल संभव है, लेकिन बहुत कम हद तक है, क्योंकि illustrator में अब बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स आ चुके हैं, ठीक है। illustrator में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स होते हैं, इस वजह से आप जो काम फोटोशॉप पे आप लगभग पाँच घंटे में करोगे, उसको आप यहाँ पे आधे घंटे में करके खाली कर सकते हो, मतलब कि बहुत फास्ट, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा टूल्स हैं और ये इसीलिए डिजाइन किया गया है क्योंकि इसमें आउटलाइंस वगैरह बनाना, क्रिएट करना काफ़ी ईजी होता है, ओके। तो I hope आपको illustrator और फोटोशॉप में अंतर समझ में आ गया होगा। बस इतना ही है, बहुत ज़्यादा इसमें हम लोग एक्स्ट्रा आगे नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। चलो अब हम लोग, मैं आपको थोड़ा सा एक प्रोसेस बता देता हूँ कैसे इसको इंस्टॉलेशन क्या होती है, ठीक है। बहुत सिंपल है, एक फाइल डाउनलोड कर लेना, और मुझे पता आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, मुझे उसमें बताने की जरूरत नहीं है आपको कैसे डाउनलोड करना होता है। सिंपली डाउनलोड करने के बाद ये आपको ऐसे फाइल मिल जाती है, ओके। मैं यहाँ पे जाता हूँ एडोब प्रीमियर पे और मैं यहाँ पे सेटअप पे क्लिक करके यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल होने में ये दो से तीन मिनट ले सकता है, ये डिपेंड करता है आपके प्रोसेसर और रैम के ऊपर। मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ और इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है गाइस, ओके। मैं थोड़ा सा यहाँ पे वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करूँगा जब तक ये इंस्टॉलेशन हो रहा है।
तो गाइस ये कंप्लीट हो गया। मैं यहाँ पे लॉन्च पे क्लिक कर दूंगा सीधे, या तो मैं यहाँ पे क्लोज करके मैं यहाँ से भी जाके चालू कर सकता हूँ, बट मैं यहाँ पे लॉन्च पे सीधे क्लिक करता हूँ और मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, ओपन करने में आपको कुछ इस तरह से स्टार्ट होता है ये। ठीक है, और मैं यहाँ पे illustrator 2023 वाला इंस्टॉल कर लिया है मैंने यहाँ पे सिंपली, और मैं इसको करता हूँ कैंसिल। चलिए, ये भी डिपेंड करता है आपके सिस्टम के ऊपर। एक्चुअली मेरा जो लैपटॉप है एक्चुअली ये थोड़ा सा कम रैम का है, दैट्स वाई ये आपको नॉर्मल दिख रहा है। ओके सो यार यहाँ पे आपको जैसे आप ओपन करोगे, सिंपल है, क्लिक करोगे आप पूरा नए तरीके से कुछ इस तरह से आपको ये स्क्रीन पे दिखेगा पॉपअप। ओके, कुछ इस तरह से, सॉरी पॉपअप नहीं, कुछ इस तरह से आपको स्क्रीन दिखेगा। आप यहाँ पे क्या क्या चीज़ें मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। देखो सबसे पहले आपको दिख रहा है वेलकम टू illustrator, यहाँ पे वेलकम टू illustrator दिख रहा है और यहाँ पे सिंपल वेलकम टू illustrator आ गया। ओके, फिर यहाँ पे वेलकम टू illustrator मतलब आपका स्वागत है, सिंपल है, तो इसमें बताने की कोई जरूरत है नहीं। ओके, फिर यहाँ पे लेटर है, पोस्ट कार्ड है, कॉमन है, आईफोन, ये सब चीज़ें क्या है। देखो यहाँ पे है एक साइज। ओके, आप किस टाइप की फाइल क्रिएट करना चाहते हो, जैसे आप कोई पोस्ट कार्ड, जैसे कोई लेटर बनाना चाहते हो तो लेटर की साइज जनरली क्या होती है, छः सौ बारह गुणे सात सौ बानवे पी टी। ठीक है, तो गाइस यहाँ पे ये एक पैमाना दिया जाता है कि मतलब आपको फिक्सली अब कुछ बाय डिफॉल्ट साइज दी जाती है जहाँ पे आप अपने से सेलेक्ट करके आप कोई भी जो भी इमेज क्रिएट करना चाहते हो क्रिएट कर सकते हो, उसको एडिट कर सकते हो, बना सकते हो। ठीक है, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट कुछ फाइल्स पहले से ही दिए जाते हैं। ठीक है, मोर प्रीसेट से क्लिक करोगे तो और भी बहुत सारे यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे सेप पे हो गया, अब सॉरी सेप पे जो आपने सॉल्व सेव करके रखा हो, अभी मोबाइल के यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट साइज मिल जाएंगे, वेब में आपको डिफरेंट डिफरेंट साइज के मिल जाएंगे। ठीक है, प्रिंट के डिफरेंट डिफरेंट साइज मिल जाएंगे, A four, A three, A two, A one, ये सब कुछ आपको यहाँ पे साइज मिल जाएगा। ठीक है, फिल्म के लिए, वीडियो के लिए, आर्ट इलस्ट्रेशन के लिए, ये सब चीज़ों के लिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा डिफरेंट डिफरेंट साइज। आप अपने हिसाब से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो। ओके, उसके बाद यहाँ पे न्यू फाइल, न्यू फाइल के लिए आपको जस्ट सिंपल पता है कि सिंपली अगर हमें एक पहले तो हमें एक डैशबोर्ड चाहिए होगा जहाँ पे हम लोग ये अपना कोई भी इमेज क्रिएट कर सकते हो, तो उसकी वो इमेज, वो डैशबोर्ड कहाँ से मिलेगा, या वो आर्ट बोर्ड जिसको बोलते हैं, तो वो आर्ट बोर्ड कहाँ से मिलेगा, ये मिलेगा न्यू फाइल पे क्लिक करने के बाद। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जैसे ओपन करोगे यहाँ पे एक फाइल मिल जाएगी। जैसे यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ए फोर सेलेक्ट है तो ए फोर सेलेक्ट किया तो भी यहाँ पे ये दिख रहा है। पॉइंट पे जाके आप चाहो तो इसको पिक्सल में, इंच में, फीट में, यार्ड में, मिली मिलीमीटर, सेंटीमीटर, जैसे मीटर में चाहो आप उसको चेंज कर सकते हो। ठीक है, अपने हिसाब से सेलेक्ट करके कोई भी पैमाना जो भी आप साइज बनाना चाहते हो उस साइज ले लो। ओके, यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर दोगे तो एक क्रिएट हो जाएगा।
ओके, तो यहाँ पे अगर थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ें तो यहाँ पे हम लोग देखें, यहाँ पे देख, दिखता है सी एम वाई के कलर और आर बी जी कलर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो कलर मोड चाहिए वो कलर मोड आप चूज कर लीजिए। मैं यहाँ पे सी एम वाई के कलर चूज कर लेता हूँ। यहाँ पे हाईएस्ट पी पी आई, यहाँ पे जो इफेक्ट होगा वो हाईएस्ट रखिए, इसमें कम लो रखने की जरूरत ही नहीं है आपको। जितना भी आपके सिस्टम में कैपेसिटी होगा उतना ये पूरा यूज कर लेगा उसको, ठीक है। प्रीव्यू मोड को डिफॉल्ट रखिए, मोड सेटिंग पे आप जा सकते हैं। यहाँ पर भी बस सिंपल, बहुत कुछ एक्स्ट्रा नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे कुछ आर्ट बोर्ड वगैरह अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, हालांकि यहाँ यहाँ पर भी आर्ट बोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है। ओके, कलर मोड भी, भी यहाँ पे यहाँ पे सेम वही चीज़, सारी चीज़ें सेम है, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा आपको है नहीं, ठीक है। हाँ ठीक है, उसके बाद यहाँ पे मैं कैंसिल करता हूँ और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ओरिएंटेशन और आर्ट बोर्ड, ठीक है। विड्थ और हाइट मेरे मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा। ब्लेड, ठीक है, ये आपको नहीं समझ में आ रहा होगा। और एक ये चीज, ये ऑप्शन दो है जो कि थोड़ा सा यूनिक हो सकता है आपके लिए। तो ओरिएंटेशन में क्या होगा गाइस, अगर मैं चाहता हूं कि ये जो साइज है, ठीक है, ये अगर हॉरिजॉन्टल में होगा तो कुछ इस तरह से, वर्टिकल में चाहते हो तो कुछ इस तरह से हम लोग ये साइज पे क्लिक करेंगे और जो आर्ट बोर्ड होगा उसकी साइज हम बढ़ा घटा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा है आर्ट बोर्ड, जिसको मैं बार बार बोल रहा हूँ। आर्ट बोर्ड इस तरह का एक व्हाइट कलर का एक बॉक्स मिल जाएगा जिसके अंदर पूरा भी पूरा पूरा आपको सारी की जो भी चीजें हैं आपको क्रिएट करना होता है, ठीक है। एक आर्ट बोर्ड एक व्हाइट कलर का आपको बोर्ड टाइप मिल जाता है जहां पे आप अपनी डिजाइनिंग क्रिएट करते हो, ओके। फिर मैं यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं आपको, यहाँ पे आर्ट बोर्ड वन का मतलब होगा कि इसमें केवल एक ही आर्ट बोर्ड होगा, इसमें एक से ज्यादा आर्ट बोर्ड नहीं होगा। अगर आप चाहते हो कि एक से ज्यादा दस से पंद्रह पेज या तीन से चार पेज पे काम करना चाहते हो तो आर्ट बोर्ड आप और बढ़ा सकते हो। जिसमें यहाँ पे मैं दस पाँच कर सकता हूँ, ठीक है। मैं फिलहाल मैं यहाँ पे एक करके यहाँ पे बाय डिफॉल्ट रखता हूँ, ओके। यहाँ पे टॉप बॉटम लेफ्ट राइट, ठीक है। अगर आप चाहो तो टॉप से कुछ चीजें कुछ स्पेस छोड़ना चाहते हो, बॉटम से कुछ स्पेस छोड़ना चाहते हो तो ये आप छोड़ सकते हो उसको उतना। अभी आप ये देख रहे होंगे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं तो एक साथ सारे बढ़े हैं, इसका उसका रीजन है यहाँ पे ये मैच, ठीक है, ये एक साथ मैच है। तो इसको मैं अनलिंक करता हूँ, ये लिंक है पूरा। तो अनलिंक करने के बाद ये क्या होगा कि अभी आप सिंगल जिसको आप चाहो उसको बढ़ा घटा सकते हो। मैं इसको फिर से लिंक कर देता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, ये सब एक समान हो जाएंगे, ओके। यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये हो जाएगा जीरो, यहाँ पे हो जाएगा जीरो, ठीक है। यहाँ पे मैं करता हूँ, यहाँ पे हो जाएगा ये जीरो, ये हो गया जीरो। क्लोज पे क्लिक करता हूँ, ओके। ओपन फाइल पे सिंपल है, अगर जो आपके पास कोई पहले से कोई फाइल क्रिएट होगी उस पर क्लिक करके आप वो फाइल बना सकते हो। ओके, मैं यहाँ पे कैंसिल करता हूँ। अब उसके बाद मैं ऊपर जाता हूँ, जो मेनू बार वाला ऑप्शन जो दिख रहा है आपको, यहाँ पे सिंपली ये होम का ऑप्शन होता है, ये आपको सबको पता है। और यहाँ पे है फाइल का ऑप्शन, फाइल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सिंपली न्यू फाइल क्रिएट कर सकते हो। अगर कोई टेम्पलेट में से अगर चाहो तो टेम्पलेट में से भी आप चूज करके एक कोई ना कोई अपना डिजाइनिंग तैयार कर सकते हो। अदरवाइज इसको कैंसिल करना है और इसके बाद फिर ओपन है, ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करके वही सेम मैंने ऑप्शन बताया आपको कि अगर आपके पास पहले से कोई बना हुआ illustrator फाइल है उस पर क्लिक करके आप ये ओपन कर सकते हो, बना सकते हो। ठीक है, ओपन रिसेंट फाइल में क्या होगा, अभी तक तो इस पर कोई भी फाइल नहीं बनी है इसलिए ऐसा दिख रहा है। अगर रिसेंटली कोई भी फाइल अगर आप यूज करते हो तो रिसेंटली कोई फाइल आपने यूज किया होगा तो यहाँ पे वो ऑप्शन दिखेगा। ब्राउजर इन ब्रिज, अगर आप ब्राउजर में इसको ओपन करना चाहते हो तो ब्राउजर इन ब्रिज यूज कर सकते हो। फिर यहाँ पे क्लोज है, क्लोज ऑल है, सिंपल है। अगर आपका आर्ट बोर्ड ओपन होगा तब के लिए सारा प्रोसेस दिखेगा। ओके, तो ये सारे ऑप्शन मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, इसको अभी स्किप कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद गाइस एडिट है, ऑब्जेक्ट है, इसके भी ऑप्शन मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, अभी इसको इतना स्किप कर देते हैं। ओके, चलिए अब नेक्स्ट करते हैं और एक हम लोग आर्ट बोर्ड लेते हैं। एक सिंपल से एक आर्ट बोर्ड हम लोग लेंगे। नॉर्मली मैं यहाँ पे जैसे लिख लेता हूँ, मैं इसका नाम दे देता हूँ, मान लीजिए मैं ले लेता हूँ ऐसे दस अस्सी दस अस्सी ले लेता हूँ। इंस्टाग्राम पे गाइस, इंस्टाग्राम की यही साइज होती है, इंस्टाग्राम पे यही साइज लेते हैं ज़्यादातर। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ दस अस्सी दस अस्सी, पॉइंट की जगह मैं इसको लेता हूँ पिक्सल्स में। ओके, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ क्रिएट पे क्लिक। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आप देखो कुछ इस तरह का आपको आर्ट बोर्ड दिख जाएगा। ओके, क्लियर है गाइस, बहुत ही आसान होगा। अब अब देखना अभी इसके बाद क्या करना होगा, बहुत ही आसान हो गया। अभी हमें यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, ये सारे ऑप्शन क्या हैं, कैसे, मैं आपको इसके बारे में भी बता देता हूँ। ठीक है गाइस, यहाँ पे देखो ये सारे जो हैं टूल्स हैं, इसको क्या बोलोगे, टूल्स बोलोगे आप। ये सारे टूल्स बार हैं और इस सारे टूल्स के बाद ये सारे टूल्स हैं जिसकी मदद से आप ये डिजाइन कंप्लीट करते हो। क्या करते हो, कंप्लीट करते हो। ओके, और गाइस यहाँ पे है प्रॉपर्टीज, लेयर, लाइब्रेरीज, यहाँ पे ये सारे ऑप्शन। इस ऑप्शन में क्या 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 ऑप्शन, इस ऑप्शन में आपको क्या क्या मिलेगा, इस आर्ट बोर्ड से रिलेटेड जो भी टूल यूज करोगे, इस आर्ट बोर्ड से रिलेटेड जो भी जानकारी होगी आपको इस वाले सेक्शन पे मिल जाएगा। ठीक है, ये जो प्रॉपर्टीज वाला सेक्शन है इस पे यहाँ पे आपको सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा, जितना भी इस आर्ट बोर्ड पे आप कुछ भी कर रहे हो कि तो। ओके, क्लियर है अभी, होप अभी अब आपको क्लियर हो। ठीक है, चलिए पिक्सल्स पे क्लिक करके आप जो भी अभी आपने बताया, भी मैंने आपको तो बताया था वो आपको वहां पे एडिट कर लिया आपने। उसके बाद अगर आप चाहो तो यहाँ पर भी एडिट कर सकते हो। यहाँ पे जो साइज बढ़ाना घटाना वो घटा बढ़ा सकते हो अपने हिसाब से। ओके, आर्ट बोर्ड एक ही है यहाँ पे, दो ऑप्शन, दो का ऑप्शन ही नहीं है। गाइस अब ऑप्शन है रूल्स एंड ग्रिड। देखो यार, जब हम लोग कोई भी चीज एनिमेशन या तो कोई भी कैरेक्टर कुछ भी या तो डिजाइनिंग, कोई भी डिजाइनिंग लोगो वगैरह कुछ भी डिजाइनिंग करते हैं तो उस टाइम क्या होता है कि हमें एक फिक्स साइज चाहिए होता है। ठीक है, हम लोग कितनी से कितनी दूरी के बीच में लें, हमारे पास स्केल तो है नहीं, तो वो कौन सा स्केल यूज करेंगे उसके लिए हमने यहाँ पे डिजिटल स्केल बना रखा है, सॉफ्टवेयर में ऐसा दे रखा है। इस तरह के स्केल हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं। ठीक है, अब ये क्या होगा, देखो ये देखो ये स्केल यहाँ से हो गया और ये यहाँ से हुआ और ये यहाँ से। ठीक है, मैं यहाँ पे लेता हूँ, ये देखो ये हो गया, सिंपल हो गया। अब ये क्या होगा, एक स्केल यहाँ पे इसमें बना दिया। मैं यहाँ पे करता हूँ, फिर यहाँ पे क्लिक टू शो ग्रिड, अगर मैं यहाँ पे क्लिक टू शो ग्रिड कर दूंगा तो यहाँ पे जितने भी छोटे छोटे, अभी ये जो ऑप्शन दिख रहा है इसमें छोटे छोटे बॉक्स बन जाएंगे, जिससे हमें ये आइडिया लग जाएगा। अगर हमें लग, अगर हमें कोई भी चीज़ अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक बनाना होता है तो हम लोग जैसे अभी ये पॉइंट एक बॉक्स बनाना है, मैं यहाँ पे ऐसे बॉक्स बना लेता हूँ और एक ऐसे बॉक्स बना लेता हूँ और एक ऐसे बॉक्स बना लिया। ठीक है, मैं इसको फिल कर दूंगा, ये देखो एक बॉक्स बन के रेडी हो गया। तो ये सारा ऑप्शन कैसे मिलेगा, कैसे मिलता है हमें, ये सारा ऑप्शन हमें मिल जाता है यहाँ पे रूल्स एंड ग्रिड से। ओके, मैं इसको हटा देता हूँ, इसको भी इस पर हटा देता हूँ। ठीक है, अगर हमें बैकग्राउंड सिंपल ये चेक करना है कि हमें सारा का सारा जितना भी बैकग्राउंड है वो ब्लैंक होना चाहिए, तो तब हम लोग ये वाला ऑप्शन यूज कर लेते हैं हाइड ट्रांसपेरेंसी ग्रिड का। ओके, वो आपको क्लियर होगा। मैं यहाँ पे इसको भी हटा देता हूँ। ठीक है, ग्रिड रूल्स में क्या होगा, यहाँ पे आप चाहो तो रूल्स ग्रिड को जो भी रूल्स वगैरह लगाना चाहते हो आप वो लगा दो। ठीक है, ग्रिड शो करना है तो यहाँ पे क्लिक होगा, अगर ग्रिड नहीं शो करना है तो उसको हटा देंगे। ठीक है, उसके बाद अगर आप ग्रिड लगाने के बाद अगर आप चाहो तो ग्रिड को लॉक कर सकते हो। ओके, जस्ट सिंपल है। और इसके बाद फिर यहाँ पे अगर चाहो तो जो भी स्मार्ट ग्रिड है उसको आप बंद कर सकते हो अपने हिसाब से, हाइड कर सकते हो। ओके, स्नैप ऑप्शन में गाइस क्या होगा, यहाँ पे अगर आपको पॉइंट जो स्नैप ऑप्शन है, जो भी आपको ऑप्शन है, अगर ग्रिड के पास अगर कोई भी चीज बनाते हो, अगर उससे थोड़ी सी दूर अगर रखना है तो आप ये ऑप्शन यूज करोगे, अगर उससे पास उसके पास रखना है तो आप ये ऑप्शन यूज करोगे। ठीक है, ग्रिड स्नैप ऑफ का। अगर इसके अलावा आपको जो भी पिक्सल्स है, ठीक है, पिक्सल को बहुत सारे पॉइंट में डिवाइड करके यूज करना है तो आप पिक्सल पिक्सल का यूज कर सकते हो, ठीक है। होप आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। यहाँ पे प्रीव्यू बॉन्ड्स का मतलब हो गया कि आपको ये प्रीव्यू करके आप देख सकते हो। स्केल कॉर्नर्स हो गया, स्केल लिस्ट, अभी इसका यूज हम लोग थोड़ा से बाद में देखेंगे, ठीक है। इतना इसको स्किप करते हैं, चलो नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं टूल पे। देखो यार, सबसे पहले इसमें है सिलेक्शन टूल, जिसे आप बोलते हो सिलेक्शन टूल। माउस जैसे कर्सर आप यहाँ पे माउस लेके जाओगे, आपको यहाँ पे नाम इसका पता चल जाता है सिलेक्शन टूल। सिलेक्शन टूल का मतलब इजीली बस क्या होता है, किसी भी चीज को सेलेक्ट करके मूवमेंट कराना, ठीक है। उसमें जो भी जिस भी टाइप का आप मूवमेंट चाहो वो मूवमेंट आप करा सकते हो। जैसे अभी इस पे मैंने क्या किया, ये कहाँ से लाया, इसके लिए परेशान मत हो, तो भी छोड़ दो इसको, जितना बता रहा हूँ उसको सीखते रहो। सिलेक्शन टूल में क्या होगा कि ऐसे मान लीजिए कुछ भी आपने बना दिया, तो इसको अगर हमें कोई भी मूवमेंट कराना हो या तो इसके किसी एक पॉइंट को हमें कुछ मूवमेंट कराना हो तो वो मूवमेंट हम लोग करा सकते हैं सिलेक्शन टूल से। सिलेक्शन टूल से ही सारा कुछ, कहीं भी मूव कराना हो, कहीं भी इसको ले जाना हो, कहीं भी इसको डिलीट करना हो, ये सारा काम किससे होगा, सिलेक्शन टूल से। ओके, और गाइस यहाँ पे फिर है डायरेक्ट सिलेक्शन टूल। अब इस ऑप्शन और मिल जाता है डायरेक्ट सिलेक्शन टूल, जिसको बोलते हैं direct selection tool. Direct selection tool में क्या होता है कि हमें किसी पर्टिकुलर किसी एक पॉइंट को, ठीक है, ये किनारे किनारे जो है इसको एंकर पॉइंट बोलते हैं। जितने भी एंकर पॉइंट, इसमें चार एंकर पॉइंट है, इन चारे चारों एक एक एंकर पॉइंट को अगर चाहो तो आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक बार क्लिक करता हूँ, ये देखो, ये मैं हमेशा अपने अपने हिसाब से इस चारों एंकर पॉइंट को ऐसे ऐड कर सकता हूँ। ये देखो, मैं चाहूँ तो इनको अपने हिसाब से ऐड घटा बढ़ा सकता हूँ। ओके, बहुत सिंपल है, कुछ भी इसमें तामझाम नहीं है, सिंपल है कि मतलब अपने एंकर, इन सबको जो कोने कोने थे इनको क्या बोलते हैं, एंकर पॉइंट। ओके, क्लियर है। मैं इसको करता हूँ डिलीट। डायरेक्ट सिलेक्शन टूल में समझ में आ गया क्या था ऑप्शन, ठीक है। अब गाइस इसी के अंदर ना एक और ऑप्शन होता है, इस पे जब राइट क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक ग्रुप सिलेक्शन टूल का है और एक लेसो टूल्स का, ठीक है। ग्रुप सिलेक्शन टूल में क्या होगा, अगर गाइस हमें इन सबको एक साथ हमें कोई भी काम करवाना हो, हम लोग क्या करेंगे, उसके लिए ग्रुप सिलेक्शन टूल का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे अभी मैंने इस पर क्लिक किया और इसके अंदर और भी सेक्शन अगर होते हैं तब के लिए ये एक ही बार में सबको यूज कराता है। जैसे जैसे एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे एक लेता हूँ, एक ऐसे ले लिया, एक ये ले लिया और एक ये ले लिया, ठीक है। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ पे कर दिया और ये देखो अभी ये गाइस ये एक जैसा ही काम करेगा ना। अभी इसको कहीं भी मुझे अलग अलग से ले जाके नहीं करना होगा, ये सारे एक जैसे काम करेगा, ठीक है। जब मैं इसको एक साथ कम्प्लीटली कम्प्लीटली एक बार सेलेक्ट करा दूंगा तो अभी ये कहीं भी मूवमेंट कराऊंगा इसको एक साथ ही मूवमेंट करेगा ये देखो। ओके, खूब समझ में आया आपको।
यहाँ पे है लेसो टूल। लेसो टूल में क्या होगा कि यहाँ पे ऐसे करके इस तरह घुमाया तो क्या होगा, ये एक साथ एक पूरी सेलेक्ट हो गई। एक मिनट इसको हटा देता हूँ, चलो देखो अभी फिर से करते हैं इसको, इसके चारों तरफ ऐसे घुमा दिया, ये क्या हो गया, ये पूरी के पूरी जो लेसो टूल एक एक साथ इसको पूरा सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अगर आप इसके अलावा अगर मैं चाहूँ तो इसमें इस सेक्शन को भी बस सेलेक्ट कर सकता हूँ। ये देखो ये सारे अगर ध्यान से अगर मैं देखूंगा, कंट्रोल प्लस बटन को एक साथ प्रेस करके हम लोग जूम कर सकते हैं। देखो ये सब सारे इसमें खाली हैं, लेकिन ये जो तीन बटन है ये हमेशा सेलेक्टेड है। आप इसको ध्यान से देखोगे तो आपको दिख जाएगा। ये देखो ये सारे भरे हुए हैं, ओके, मतलब वो सेलेक्ट हैं, लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ के बीच में देखो हल्का सा गैप दिखेगा आपको, ओके। तो सब मिला के कुछ इस तरह से ये आपका लेसो और सिलेक्शन और ग्रुप सिलेक्शन टूल्स काम करते हैं, ओके। अभी इनके यूज से हम लोग बहुत सारे सॉफ्टवेयर बनाने, बहुत सारी डिजाइनिंग बनाने वाले, बहुत ही अच्छे अच्छे डिजाइनिंग बनाना बनाना शुरू करेंगे, ओके। बहुत ही आसान होगा। जैसे एग्जांपल के लिए मैं आपको अगर इससे एक छोटा सा बनाना हो तो मैं आपको बता देता हूँ, एक छोटा सा हम लोग प्रैक्टिस भी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम लोग लोगों ने क्या सीखा है, बस ओनली सिलेक्शन टूल, ठीक है, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल। इसी की मदद से हम लोग एक छोटी सी डिजाइनिंग करेंगे और कुछ भी यूज नहीं करेंगे, बस ओनली कलर फिल करने आना चाहिए आपको। देखो सिंपल कर दिया और मैं इसमें कलर फिल कर देता हूँ। ये देखो बहुत ही आसान हो गया, ठीक है। एक छोटी सी डिजाइन हम लोगों ने यहाँ पे दे दिया, और अगर हम लोग चाहें तो इसके अलावा छोटी सी और एक टोटी रख देंगे, ठीक है। ये हल्का फुल्का कुछ सेव जैसा भी बन सकता है, यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। ये कुछ कुछ सेव जैसा लग रहा है। हालांकि अभी ये ऐसा समझिए कि आप एक छोटे से बच्चे हैं और आपने भी छोटी सी ड्राइंग बनाई है, ओके, तब के लिए। चलो इसको डिलीट करते हैं। और बहुत सारे सिलेक्शन, अगर और भी बहुत सारे टूल्स हैं, अगर उसको मदद से बनाएंगे तो एक पूरा एक सेव हम लोग रेडी कर सकते हैं, ओके गाइस। उसके बाद है ऑप्शन आता है Pen tool का, ठीक है। यार Pen tool में भी बहुत सारे ऑप्शन है। Pen tool में दो ऑप्शन है, इसके अलावा Pen tool का और भी एक उसका मिलता जुलता उसका एक भाई, छोटा भाई भी है, ठीक है। तो पहले बड़े भाई से मिलते हैं। बड़े भाई में क्या है, ये Pen tool है, इसको Pen tool बोलते हो। इसमें क्या है गाइस कि अगर मुझे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक कोई भी चीज को ड्रॉ करना हो या तो उसको आउटलाइन उसको करना बनाना हो तो उसके लिए क्या यूज करोगे, Pen tool का। बहुत ही सिंपल, बहुत आसान होता है, ठीक है। और मैं इसको सेलेक्ट कर लिया, मैं मैंने यहाँ पे कलर ऑटोमेटिक यहाँ पे कलर फिल है, अगर चाहो तो आप इसको हटा भी सकते हो, ओके। ये देखो ये हो गया। अभी मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा इसमें कि देखो इसको यूज करने के लिए सबसे पहले इस पर क्लिक कर दो, है ना। सपोज मैं एक इमेज ले लेता हूँ, कैसे यूज करते हैं इसका, कहाँ पे ज़्यादातर यूज होता है। आ, मैं एक चलो मैं एक ले लेता हूँ graphic designing का ये, ठीक है। चलो मैं आपको कंट्रोल करता हूँ और मुझे गाइस यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ और यहाँ पे अगर मुझे यहाँ पे देखना, मुझे ये लेना है और ये शेप बनाना है यहाँ पे ऐसे, तो मैं ऐसे करूँगा। और अभी अगर आप बिगनर हो तो आपको ये समझने में थोड़ा सा दिक्कत होगा कि ये चीज़ कैसे आ गया और कैसे ये घूम गया। तो यार देखो जब आप करने जाओगे ना तो उस समय आपको बस सिंपली यहाँ पे जब क्लिक करते हो, सबसे पहले इसको मूव कराने के लिए यहाँ पे सिंपली क्लिक करो और यहाँ पे ऐसे घुमा दो। यहाँ पे क्या करना, आपको क्लिक वाला जो बटन जहाँ पे क्लिक किया उस बटन को प्रेस करके रखिए, उस बटन को छोड़िए मत। जब यहाँ पे इस हिसाब से अपने हिसाब से एडजस्ट हो जाए उसके बाद क्लिक वाले बटन को छोड़ दीजिए और ये अपने हिसाब से फिक्स हो जाएगा। उसके बाद फिर जहां से उठाया था जो आखिरी पॉइंट जो बन रहा है उसी पे जाके इसको क्लिक कर दीजिए, ये ऑटोमेटिक पॉइंट क्लोज हो जाएगा और नेक्स्ट पॉइंट के लिए रेडी हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे अगर हम लोग चाहें तो इस तरह से भी इसका ऑप्शन बना सकते थे। एक मिनट में इसको कंट्रोल जेड करता हूँ और यहाँ से फिर ये हो गया आपका ये कंट्रोल ऑप्शन, ठीक है। और मैं इसको यहाँ पे ओके मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इसको बंद, ठीक है। और मैं यहाँ पे कलर फिल कर दूँ तो ये हो जाएगा colour fill. Okay, so hope आपको समझ में आएगा। मैं आपको जस्ट डेमो के लिए दे रहा था, यहाँ पे कोई चीज स्पेशल हम लोग को नहीं देना है, ठीक है। और मैं यहाँ पे कुछ बड़ा चीज नहीं बताने वाला हूँ, अभी हम लोग नॉर्मल करते हैं। चलो इसको डिलीट करते हैं। गाइस यहाँ पे Pen tool के बाद आता है एंकर पॉइंट टूल। इसमें क्या होता है गाइस कि अगर हमें सपोज अगर हम लोगों ने कोई भी रेक्टेंगल लिया, उस रेक्टेंगल में अगर हमें एक Pen tool के बाद अगर हमें इस इसको मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, ये जो आखिरी वाले पॉइंट है गाइस, ये ये वाला जो भी पॉइंट है, ठीक है, ये वाला जो भी पॉइंट है, इस पॉइंट में क्या बोलते हैं, एंकर पॉइंट। हर एक कोने कोने जहां पर भी होता है इसको बोलते हैं एंकर पॉइंट। अब गाइस अगर हमें ये एंकर पॉइंट जो है, ठीक है, अगर ये जो एंकर पॉइंट है, अगर इस एंकर पॉइंट को मैं एक मिनट, हाँ एंकर पॉइंट ओके। अगर मैं गाइस यहाँ पे एक मिनट इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे, हाँ अगर मैं इस एंकर पॉइंट को सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, क्लिक करके, और मैं इसको पीछे ले आके अगर मैं अपने हिसाब से अगर इसको मैनेज करना चाहूँ तो बिल्कुल मैनेज कर सकता हूँ। यहाँ पे देखो, ये मैंने यहाँ पे किया, यहाँ पे देखो ये हो गया मैनेज। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान रहा यहाँ पे ये करना आसान होगा। ओके, बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान हो गया। अब यहाँ पे एंकर पॉइंट्स अपने हिसाब से इसको चाहो तो हम लोग मूवमेंट करा सकते हैं, यहाँ पे चाहो और ये इसको मूवमेंट करा सकते हैं। ओके, सो होप आपको ये समझ में आ गया होगा, क्लियर। इसमें मैं यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे हटा देता हूँ और मैं यहाँ पे चलो, और यहाँ पे कुछ ऐसा कुछ है नहीं, चलो ओके सॉरी गाइस, ये यहाँ पे इस चीज़ का है, मैं सोच रहा था ये कहाँ से आ गया, ये कौन सा हट नहीं रहा, ये कैसा कलर है। ओके सो यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ। चलो एंकर पॉइंट हो गया। एंकर पॉइंट के बाद यहाँ पे है कर्वेचर टूल। कर्वेचर टूल में देखो क्या होता है, सिंपली ये एक Pen tool ही है, इसमें कुछ स्पेशल नहीं है, बट इसमें थोड़ा सा डिफरेंट होता है। डिफरेंट क्या होता है, जैसे यूज करने में अगर मैं यहाँ पे यूज करता हूँ, सिंपल यहाँ पे लाया और यहाँ पे लाके आ, फिर उसके बाद मैं अगर यहाँ पे मैंने देखो अभी माउस के क्लिक बटन को मैं प्रेस भी नहीं किया, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे सिलेक्शन हो रहा है इसका। देखो अभी मैं इसको यहाँ पे ले आता हूँ, यहाँ पे लेके जाऊँगा और फिर यहाँ पे और ये यहाँ पे जाने का इसको इसमें मिला दूंगा। देखो मैंने सब कुछ भी नहीं किया, बट ये ऑटोमेटिक सारे के सारे सेलेक्ट हो गए। अगर हमें इन सब में अगर थोड़ा सा डिफरेंट करना हो तो अल्ट बटन प्रेस करेंगे और इसके एक माउस को क्लिक करेंगे और ये अपने हिसाब से फिक्स करना इसको शुरू कर देगा, इसको सारी चीजों को सीधा कर देगा। ये क्या कर देगा, सीधा, बहुत ही सिंपल और सीधा कर देगा। ये देखो हो गया क्लियर है अभी खूब आपको समझ में आएगा, बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान है। ठीक है, तो ये काम है एक कर्वेचर का। ठीक है, इससे आप बड़ी बड़ी डिजाइनिंग बना सकते हो। सो गाइस नेक्स्ट पार्ट में हम लोग ये डिजाइन, ये जो नेक्स्ट पॉइंट है इसी में एक छोटा सा हम लोग एक डेमो करेंगे, एग्जाम्पल करेंगे उदाहरण, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पॉइंट को पढ़ना शुरू करेंगे, नेक्स्ट पॉइंट को सीखेंगे। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर यार यूट्यूब पे देख रहे हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना और प्लीज लाइक करना और कमेंट कर सकते हो। अगर कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी होता है तो मैं आपको जरूर उसका रिप्लाई दूंगा। अगर वेबसाइट पे सीख रहे हो तो वहां पर अगर क्वेश्चन या क्वेरी हो तो प्लीज मुझे जरूर ये सेंड कीजिए। यहाँ पे आपको सेक्शन मिल जाएगा क्वेरी करने के लिए, कोई क्वेश्चन हो आप तो। ओके, सो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज, जय हिंद, जय भारत।